खबर है होम क्वारंटाइन हुए झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर आ रही है। झारखंड के cm hemant soren ने 8 जुलाई यानी बुधवार को खुद को होम क्वारंटाइन कर लिया है। आपको बता दें कि इसके साथ ही मुख्यमंत्री कार्यालय के सभी कर्मी खुद को होम क्वारंटाइन में रहने की अपील की है। आपको बता दें कि इसके अलावा रांची स्थित मुख्यमंत्री आवास में भी लोगों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बताया कि हाल ही में वे राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री मिथिलेश ठाकुर के संपर्क में आए थे, जिस कारण वे एहतियातन होम क्वारंटाइन रहने का फैसला किया है। खबर है जैक बोर्ड ने जारी किया मैट्रिक का रिजल्ट, 75% स्टूडेंट्स हुए पास। दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, जैक ने बुधवार को मैट्रिक का रिजल्ट जारी कर दिया। आपको बता दें कि नतीजे शिक्षा मंत्री श्री जगरनाथ महतो ने जारी किए। खबरों के अनुसार इस साल पचहत्तर दशमलव शून्य एक परसेंट छात्र छात्राएं पास हुए हैं। जैक के अनुसार इस बार टॉपरों का ऐलान नहीं किया जाएगा। परीक्षार्थी अपना परिणाम JAC dot jharkhand dot G O V dot I N के साथ, जी हाँ, इस वेबसाइट पर देख सकते हैं। इस बार पिछले साल की तुलना में 5% बच्चे अधिक पास हुए हैं। पिछले साल जहां सत्तर दशमलव आठ एक फीसदी छात्र छात्राएं उत्तीर्ण हुए थे, वहां इस साल पचहत्तर दशमलव शून्य एक परसेंट छात्र छात्राएं पास किए हैं। खबर है आने वाले 3 दिनों तक रांची सहित पूरे झारखंड में बारिश की संभावना। दोस्तों, खबर आ रही है पूरे झारखंड में बारिश के आसार जताए गए हैं। भारतीय मौसम विज्ञान के अनुसार 8 से 10 जुलाई तक रांची सहित पूरे झारखंड में बारिश, बारिश की संभावनाएं व्यक्त की गई हैं। साथ ही वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई है। आपको बता दें कि झारखंड के कई जिलों में गरज के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। झारखंड में अधिक मात्रा में नमी आ रही है। इसी वजह से पूरे झारखंड में आने वाले 3 दिनों तक बारिश की संभावना जताई गई है। खबर है केंद्र का बड़ा फैसला, उज्ज्वला के तहत सितंबर तक मिलेगा मुफ्त सिलेंडर। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर आ रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक में कई बड़े निर्णय लिए गए हैं। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर के अनुसार गरीब कल्याण अन्न योजना की अवधि नवंबर तक बढ़ा दी गई है। इसके तहत 81 करोड़ लोगों को 203 लाख टन अनाज उपलब्ध कराया जाएगा। आपको बता दें कि जावड़ेकर ने आगे कहा कि गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत प्रति व्यक्ति 25 किलो अनाज और 5 किलो चना मुफ्त दिया जाएगा। उन्होंने आगे बताया कि पिछले तीन महीनों में गरीबों को 120 लाख टन अनाज बांटा गया। इस दौरान चार लाख साठ हजार टन दाल और नौ लाख सत्तर हजार चना दाल दी गई। सरकार ने इस योजना का ऐलान मार्च में किया था। खबर है रांची यूनिवर्सिटी के छात्रों को काउंटर के भीड़ भाड़ की समस्या से मिलेगी निजात। दोस्तों, खबर आ रही है रांची विश्वविद्यालय के छात्रों को नामांकन से लेकर कई तरह के शुल्क जमा करने में होने वाली परेशानी यानी कि भीड़ से जल्द ही छुटकारा मिलने वाला है। आपको बता दें कि विद्यालय प्रशासन इसकी तैयारी कर रहा है। छात्रों को किसी भी तरह का शुल्क जमा करने के लिए अब कोई मशक्कत नहीं करनी पड़ेगी। आपको बता दें कि ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं छात्र और इसके लिए इसके लिए विश्वविद्यालय अपना पेमेंट गेटवे बना रहा है। आपको बता दें कि पेमेंट गेटवे शुरू होगा तो छात्र सभी तरह के शुल्क का भुगतान इसके माध्यम से जमा कर सकेंगे। चालान कटाने का झंझट नहीं रहेगा। अभी परीक्षा नामांकन से लेकर डिग्री सर्टिफिकेट निकालने तक के लिए छात्रों को काउंटर पर लंबी भीड़ के साथ लाइन में लगना पड़ता है और घंटों प्रतीक्षा के बाद सफलता मिलती है। खबर है खत्म होगा आयुष्मान भारत योजना में बीमा कंपनी की भूमिका। दोस्तों, खबर आ रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सपनों का प्रोजेक्ट आयुष्मान भारत योजना में झारखंड सरकार बड़ा फेरबदल कर सकती है। इसे ट्रस्ट मॉडल से चलाने का प्लान तैयार कर, कर रही है। आपको बता दें कि अगर नई स्कीम लागू हुई तो इसमें बीमा कंपनियों की भूमिका पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। इस बाबत 2 जुलाई को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने स्वास्थ्य अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें योजना एवं वित्त सचिव, खाद्य आपूर्ति सचिव भी मौजूद थे। योजना को ट्रस्ट मॉडल पर चलाने को लेकर प्रेजेंटेशन भी हुआ। तय हुआ कि अन्य राज्य जहां ट्रस्ट मॉडल पर यह योजना चला रही है, चल रही है, वहां की स्टडी कर प्रस्ताव तैयार किया जाए। हालांकि इस पर अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री लेंगे। खबर है सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, 31 मार्च के बाद बिके बी एस फोर गाड़ियों का अब नहीं होगा रजिस्ट्रेशन। दोस्तों, खबर आ रही है देश भर में 31 मार्च से बी एस फोर वाहनों की बिक्री पर रोक के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्ती दिखाई है। आपको बता दें कि कोर्ट ने अपने ताज़ा आदेश में 31 मार्च के बाद बिके बी एस फोर गाड़ियों के निबंधन पर रोक लगा दी है। अब बिना रजिस्ट्रेशन के इन गाड़ियों को सड़कों पर नहीं उतारा जा सकता है। खबरों के अनुसार वाहन मालिकों को बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि बी एस फोर वाहनों को इजाज़त के संबंध में दिए अपने पुराने आदेश को वापस ले लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बी एस फोर गाड़ियों को बेचने के लिए ऑटोमोबाइल डीलरों को लॉकडाउन अवधि के बाद 10 दिनों का समय देने के पहले के आदेश को वापस लिया है।
खबर है इंडियन रेलवे का बड़ा कदम, ट्रेनों के परिचालन में की गई कमी। खबर आ रही है दोस्तों, देश में कोरोना वायरस के मामले लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल सरकार ने भारतीय रेलवे व केंद्र सरकार से अनुरोध किया था कि भारतीय रेलवे की कुछ विशेष ट्रेनों के संचालन में कमी की जाए। इस बाबत भारतीय रेलवे ने ट्रेनों के संचालन को कम करने का फैसला लिया है। अब पश्चिम बंगाल के लिए जाने वाली स्पेशल ट्रेनों की आवृत्तियों को कम कर दिया गया है। इन स्पेशल ट्रेनों में train number zero two three zero three zero one three zero four Howrah New Delhi special via Patna, train number zero two three eight one zero two three eight two Howrah New Delhi Howrah special via Dhanbad, train number zero two eight three four zero two eight double three Howrah Ahmedabad, train number zero two eight one zero zero two eight zero nine Howrah Mumbai C S M T special train शामिल हैं। खबर है एसबीआई का बड़ा तोहफा, चौदहवीं बार घटाई ब्याज की दरें। दोस्तों खबर आ रही है एसबीआई ने अपने ग्राहकों को बड़ी राहत देते हुए, जी हां, ब्याज दरें घटाने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि बैंक ने छोटी अवधि की एमसीएलआर दरें शून्य दशमलव शून्य पाँच फीसदी से शून्य दशमलव एक शून्य फीसदी तक घटाने का निर्णय लिया है। इस फैसले के बाद एसबीआई की दर घटकर छः दशमलव छः पाँच फीसदी पर आ गई है। एसबीआई का दावा है कि मौजूदा समय में उनकी एमसीएलआर दरें देश में सबसे कम है। नई दरें 10 जुलाई से लागू होंगी। आपको बता दें कि जून में भी एसबीआई ने ब्याज दरें घटाने का फैसला किया था। 10 जून को एसबीआई की एमसीएलआर दरें शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी घटकर सात फीसदी पर आ गई थी। खबर है सितंबर दिसंबर में फिर बढ़ सकती है प्याज की कीमतें, बफर स्टॉक खरीद के लक्ष्य से पीछे चल रही है सरकार। दोस्तों खबर आ रही है पिछले साल प्याज की स्टॉक में कमी जिसने कीमतों को बेकाबू कर दिया था के मद्देनज़र सरकार ने अपना बफर स्टॉक दोगुना करने के लिए खरीद का लक्ष्य एक लाख मीट्रिक टन तय कर दिया था। हालांकि सरकारी एजेंसियां मानसून से पहले केवल पैंतालीस हजार मीट्रिक टन कमोडिटी की ही खरीद कर पाई है। आपको बता दें इससे यह चिंता बढ़ गई है कि सितंबर और दिसंबर के बीच इसका मौसम न होने के दौरान उपभोक्ताओं को एक बार फिर महंगी कीमत का सामना करना पड़ सकता है। उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के एक अधिकारी के अनुसार पिछले साल प्याज का बफर स्टॉक छप्पन हजार मीट्रिक टन था और यह कि बारिश के बाद यह उत्पाद भंडार के योग्य नहीं रहता। अधिकारी ने कहा, नेफेड ने अब तक केवल पैंतालीस हजार मीट्रिक टन प्याज की खरीद की है और बारिश करीब आने के साथ अधिक से अधिक उत्पादन भंडार भंडारण और खरीद के लायक नहीं रहेगा। खबर है पंद्रह अगस्त तक कोरोना का टीका लाने का था प्लान, फिर पीछे क्यों हटी मोदी सरकार। दोस्तों कोरोना वायरस ने पूरे विश्व में तबाही जैसी स्थिति पैदा कर दी है।
इसी बीच सरकार ने 15 अगस्त तक कोरोना का टीका लाने की बात कही थी, लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि सरकार ने इस प्लान को कैंसिल कर दिया। आपको बता दें कि न्यू न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि इस समय विश्व की 145 कंपनियों कोरोना का टीका बनाने में जुटी हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि वैक्सीन बनाने की पूरी प्रक्रिया में कई सालों का वक्त लग जाता है, लेकिन इस वैक्सीन को जल्दी से जल्दी बनाना है, इसलिए वो लोग दिन रात कड़ी मेहनत कर रहे हैं। बता दें कि इस समय तक 20 से ज़्यादा वैक्सीन ह्यूमन ट्रायल की स्टेज पर हैं। हैदराबाद की कंपनी भारत बायोटेक ने आईसीएमआर और पुणे के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के साथ मिलकर एक टीका तैयार किया। इसके लिए आईसीएमआर ने 12 संस्थाओं को ह्यूमन ट्रायल के लिए चुना। साथ ही 15 अगस्त तक इस टीके को लॉन्च करने के निर्देश भी दिए, लेकिन फिर सरकार ने इसे 2021 तक लॉन्च करने की बात कही है। खबर है विश्व स्वास्थ्य संगठन से आधिकारिक तौर पर हटा अमेरिका, चीन को लेकर था विवाद। दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आधिकारिक तौर पर अमेरिका को विश्व स्वास्थ्य संगठन से अलग कर लिया है। अमेरिकी सांसद बॉब मेनेंडेज ने ट्वीट कर यह जानकारी दी। उन्होंने कहा, कांग्रेस को राष्ट्रपति कार्यालय से यह जानकारी मिली है कि अमेरिका कोरोना महामारी के बीच WHO से आधिकारिक तौर पर अलग हो गया है। आपको बता दें कि ट्रंप ने मई में ही विश्व स्वास्थ्य संगठन से अमेरिका के अलग होने की घोषणा कर दी थी। चीन पर हमला करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था, चीन ने WHO को गुमराह किया है। चीन ने हमेशा चीज़ों को छिपाया है। कोरोना पर चीन को जवाब देना ही होगा, पूरी दुनिया के सामने जवाब देना ही होगा। ट्रंप ने कहा कि WHO पूरी तरह से चीन के नियंत्रण में है, इसलिए हम विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO से अपना नाता तोड़ रहे हैं।